दोस्तो अगर आप अपने OnePlus Nord CE3 Lite की फोन में किसी भी एप को हाइड करना चाहते हैं तो मैं आपको बताने वाला हूँ अप्लिकेशन को आप हाइड कैसे करेंगे और जिस अप्लिकेशन को आप हाइड करते हैं उसको ओपिन करना चाहते हैं तो ओपिन कैसे करेंगे सबसे पाले दोस्तो आप अपने फोन में शेटिंग मोबिन करेंगे शेटिंग मोबिन करने का बाद थोड़ा नीची आएंगे यहां पर आपको एक ओप्शन देखने को मिल जाता है शिकोटी का आपको इस पर किलिक करना है शिकोटी की ओप्शन पर किलिक करने का बाद यहां पर आपक पास्वर्ड पर किलिक करके पास्वर्ड आप लोग चेंज भी कर सकते हो यहां आप देख सकते हैं इसके बाद application hide करना है थाइड आप पर किलिक करेंगे और यहां पे कुछ important setting करेंगे अगर आपकी phone में show हो रही है वी hidden एप इसको on कर देंगे verify privacy password इसको भी आन कर देंगे और तक ही application जिसको हमने hide किया उसको कोई भी open करे तो password पहले enter करे अब इसके बाद जिस भी application को आप hide करना चाते हैं यहां से hide कर सकते हैं लेकिन दोस्तों जिस application को आप hide कर देते हैं उसको आप लोग open करना चाते हैं इसके मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप open करेंगे application जो hide हैं यहां पर नई दिख रहे हैं application सो करने के लिए नीचे से उपर की तरद दो finger एक साथ slide करना है और password इंटर करना hidden app आपके screen पर दिख जाएंगे या आप जो search भी कर सकते हैं search bar में यहां पर search भी कर सकते हो application आपको दिख जाएंगे